SECRETS OF GODS में मैं सिद्धार्थ ब्रह्मभट्ट आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। और इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि मागसर महीना, जिसे मार्गशीर्ष भी कहते हैं, जब आद्रा नक्षत्र होता है इस महीने में तो उसकी महिमा क्या है। देखिए, ये जो महीना है मागशर महीना, कहते हैं कि वो सतयुग के प्रारंभ से है। और हमारे ग्रंथों में इस महीने में जब आद्रा नक्षत्र होता है तो उसकी महिमा का मंडन किया गया है। ये दिन यानी कि ये तिथि में जब ये नक्षत्र होता है तब भगवान सूर्यनारायण के साथ साथ शिव जी की पूजा का विधान है। इस दिन अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो आपको वो विशिष्ट फल देती है। हमारे पुराणों में ये बताया गया है कि इस दिन अगर आप शिवोपासना करते हैं तो आपको क्या फल देता है। 30 दिसंबर यानी कि बुधवार को ये मार्गशीर्ष महीने का आद्रा नक्षत्र है। जितने भी शिव भक्त है, बिना भूले हो सके इतनी आप शिवोपासना कीजिए, क्योंकि इसका महत्व क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ। पुराणों में भगवान शिव ने ये कहा है कि जो भी मेरा भक्त माक्षर महीने के आद्रा नक्षत्र की तिथि में मेरा पूजन करता है, मेरा दर्शन करता है या तो फिर मेरा ध्यान करता है, वो मुझे स्कंद के समान यानी कि कार्तिकेय के समान मुझे प्रिय होता है। कार्तिकेय जी जो भगवान शिव के पुत्र है, कहते हैं कि भगवान कार्तिकेय ने भी इसी दिन भगवान शिव की तपस्या की थी, इसलिए भगवान शिव ने ये वरदान दिया था। दूसरा पुराणों में ये कहा गया है कि इस दिन अगर कोई शिव पूजा करता है तो उसको 100 शिवरात्रि की पूजा का फल प्राप्त होता है। यानी कि एक दिन अगर आप पूजा करेंगे ये दिन में जब मार्गशीर्ष का आद्रा नक्षत्र हो, तो भगवान शिव आपको 100 शिवरात्रि की पूजा विधि पूर्ण करने का आपको फल प्रदान करते हैं। इसलिए सभी शिव भक्त इस दिन शिवोपासना अचूक करते हैं। मैं आपको बता दूं कि आपको क्या-क्या करना चाहिए। देखिए, अगर आप हो सके तो उपवास कीजिए, अगर उपवास नहीं कर सकते तो एक समय आप खाना खा के भी उपवास कर सकते हैं, एक समय आप भोजन ले सकते हैं। अगर आप चाहे तो सिर्फ फलाहार पे भी रह सकते हैं।
देखिए, कुछ भी हो जाए, इस दिन आप शिव मंदिर में अचूक जाइए और शिव मंदिर में जाकर भगवान शिव का जलाभिषेक कीजिए। आपकी श्रद्धा के अनुसार भगवान को बेलपत्र, अन्य फूल, अगर आप कमल का फूल चढ़ा सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है। कई लोग एक हज़ार एक, एक हज़ार आठ कमल पुष्पों से भी शिवलिंग की इस दिन में पूजा करते हैं। इस दिन आपको तीनों काल यानी कि सुबह, मध्याह्न काल और रात्रि काल यानी कि जिसे हम संध्या काल कहते हैं, तीनों काल में आपको भगवान शिव की पूजा करनी चाहिए। अगर आप शिवालय में नहीं जा सकते तो आपके घर में जो भी शिवलिंग है उसकी भी आप पूजा कर सकते हैं। अगर आपके घर में शिवलिंग नहीं है तो आप पार्थिव लिंग का निर्माण कर सकते हैं, यानी कि जो मिट्टी से हम बनाते हैं। अगर आप वो भी नहीं कर सकते तो आप शिवजी की प्रतिमा की भी पूजा कर सकते हैं, या तो फिर आप shiv mahapuran की भी पूजा कर सकते हैं, क्योंकि वो भगवान की एक तरह से वांग्मयी पूजा है। तो किसी भी प्रकार से आप शिव पूजन कर सकते हैं। अगर कुछ आप नहीं कर सकते तो आप बेल्व वृक्ष की भी पूजा कर सकते हैं, या तो उसकी परिक्रमा कर सकते हैं, क्योंकि बेल वृक्ष की पूजा वो शिव पूजा ही कही गई है। अगर हो सके, अगर आपके पास आसपास कहीं पे बिल्व पत्र का वृक्ष है तो संध्या के समय में वहाँ पे आप एक दिया प्रज्वलित करें, इससे आपको अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है। बेल्व वृक्ष के नीचे जो मिट्टी होती है उससे आप अगर शिवलिंग का निर्माण करते हैं, उसको आप घर में लाकर अगर स्थापित करके पूजा करते हैं या तो वहीं पे करते हैं, बिल्व वृक्ष के नीचे ही अगर आप शिवलिंग बनाकर उसको स्थापित करके पूजा करते हैं तो ये भी आपको अनंत पुण्य की प्राप्ति करवाता है, आपकी किसी भी मनोकामना को ये पूर्ण कर सकता है। अगर हो सके तो कम से कम 108 बिल्व पत्र से आप भगवान शिव की पूजा कर सकते हैं। इस दिन अगर आपने शिव जी की श्रद्धा से पूजा कर ली तो ये शास्त्रों का वचन है कि आपकी कोई भी शुभ मनोकामना हो वो शिव जी अचूक पूर्ण करते हैं। अगर आप इनमें से कुछ भी नहीं कर सकते तो पंचाक्षर मंत्र का आप जाप कीजिए। रुद्राक्ष की माला से पूर्वाभिमुख होकर आसन बिछाकर, अगर कुश का आसन है तो बहुत ही अच्छा है, कुश का आसन नहीं है तो आप किसी भी वस्त्र को लेकर यानी कि शुद्ध वस्त्र को लेकर पूर्वाभिमुख होकर भस्म धारण करके आप भगवान शिव की उपासना कर सकते हैं।
अगर आप किसी भी तरह की विशिष्ट उपासना करने में रुचि रखते हैं, क्योंकि कई भक्त ऐसे होते हैं जो सामान्य उपासना नहीं करते, उनको पसंद होता है अन्य यानी कि विशिष्ट प्रकार की उपासना करने में, तो भी आप कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो शिव पंचाक्षर स्तोत्र का किसी निश्चित संख्या में आप पाठ कर सकते हैं। शिव महिम्न स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। शिव महिम्न स्तोत्र का पाठ तो आप अचूक कीजिए इस दिन, क्योंकि शिव महिम्न स्तोत्र में ये कहा गया है कि इसका पाठ करने से जितना फल यानी कि जितना पुण्य इंसान को प्राप्त होता है, उतना पुण्य किसी भी प्रकार के दान, तप, यज्ञ वगैरह से भी नहीं होता है। तो शिव महिम्न स्तोत्र जिसमें भगवान शिव की हर एक महिमा का वर्णन किया गया है, उसका आप पाठ करते हैं। कुछ नहीं कर सकते तो आप एक बार उसका पाठ कर लीजिए। अगर तीनों काल में आप उसका पाठ करते हैं तो बहुत ही अच्छा है। हो सके तो सुबह आप जल्दी उठ जाइए, स्नानादि से निवृत्त हो जाइए और पंचाक्षर मंत्र का भी आप हो सके इतना आप जाप कर सकते हैं। अगर आप shiv mahapuran इस दिन पढ़ते हैं तो बहुत ही अच्छा है। इससे भगवान शिव की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी, क्योंकि शिव ग्रंथों का वाचन अगर आप इस दिन करते हैं तो वो भी एक भगवान की एक तरह से पूजा ही है। अगर आप चाहे तो रुद्र गायत्री मंत्र का जाप कर सकते हैं। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रो प्रचोदयात्। शिव गायत्री का आप जाप कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो अघोर मंत्र का जाप कर सकते हो। ओम अघोरेभ्यो तघोरेभ्यो घोर घोर तरेभ्यः सर्वेभ्यः सर्व सर्वेभ्यो नमस्तेस्तु रुद्र रूपेभ्यः। एक बात का ध्यान आप रखिए कि इस दिन आप शिव जी की जब भी पूजा करें, यानी कि 30 दिसंबर 2020 बुधवार को, तो भस्म धारण करके ही करें। इससे आपको पुण्य फल की प्राप्ति होगी। त्रिपुंड आप धारण कीजिए भस्म का। अगर त्रिपुंड नहीं कर सकते तो आप बिंदी कर दीजिए। जैसे मैं, मैं आप देख सकते हैं मैं हमेशा बिंदी ही करता हूँ, क्योंकि यहीं पे अगर बाहर के देश में अगर आप त्रिपुंड करके निकलेंगे तो थोड़ा ऐसे में कुछ शर्म वगैरह नहीं होती, लेकिन आप अपनी श्रद्धा से कुछ भी कर सकते हैं। तो आप भस्म धारण कीजिए, रुद्राक्ष धारण कीजिए, इसके बिना कभी भी शिव पूजा संपन्न नहीं होती। तीन चीजें, भस्म, रुद्राक्ष और बेल्वपत्र। मैंने पिछले भी एक वीडियो में बताया था कि तीन चीजें जो इंसान धारण करता है, पुराणों के अनुसार देवता भी उसको प्रणाम करते हैं। वो तीन चीजें है भस्म, रुद्राक्ष और तीसरा है शिव का नाम।
तो आशा रखता हूँ कि आप, मैं जो बता रहा हूँ वो आप करेंगे और इस वीडियो को भी आप थोड़ा बहुत फैलाइए, क्योंकि अगर आप किसी को इसकी महिमा के बारे में बताते हैं, कोई अगर शिव जी की पूजा उस दिन अगर नहीं करने वाला तो भी आपकी बात सुनकर या तो ये वीडियो देखकर अगर कोई पूजा करता है तो उसका अगर कल्याण होता है तो उसकी दुआएं आपको भी लगती है। इसलिए मैं तो हो सके इतना प्रचार कर ही रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि वीडियो के माध्यम से अगर मैं ये बताऊंगा तो बहुत सारे लोग फॉलो करेंगे, क्योंकि भगवान शिव के भक्त बहुत हैं। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए, आप अपने कमेंट्स भी दीजिए और 30 दिसंबर बुधवार को मार्गशीर्ष यानी कि मागसर आद्रा नक्षत्र है, भगवान शिव को सबसे प्रिय, उसमें आप शिव पूजा अचूक करें। Thank you so much.